नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है भौतिक विज्ञान के भाग थ्री में, जिसमें हम बात करेंगे गुरुत्वाकर्षण बल और केपलर के नियमों की। पिछले वीडियो में हमने बात किया था न्यूटन के नियम की। तो न्यूटन का पहला नियम, दूसरा नियम कैसे याद रखते हैं उसको मैंने बताया था जड़ से क्रिया। जड़ मतलब जड़त्व का नियम, से मतलब संवेग का नियम और क्रिया मतलब क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। इस प्रकार हमने नियमों को याद रखने का तरीका बताया था। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। न्यूटन का पहला नियम क्या कहता है? वो ये कहता है कि जो वस्तु जिस अवस्था में है उसी अवस्था में रहने का प्रयास करता है। यानी कि कोई वस्तु यदि स्थिर अवस्था में है तो स्थिर अवस्था में, यदि समान वेग से गति कर रहा है तो समान वेग से गति करना चाहता है। और दूसरा नियम क्या कहता है? दूसरा नियम कहता है F बराबर एम ए, यानी कि किसी m द्रव्यमान की वस्तु पर F बल लगाया जाए तो उसमें जो त्वरण उत्पन्न होगा वो A होगा। आइए इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई पत्थर है जिसको हम पृथ्वी से एच ऊंचाई से धीरे से छोड़ देते हैं, यानी कि शुरुआती जो वेग है वो है जीरो। इसको हम यदि एच ऊंचाई से छोड़ दें तो क्या होता है, यह पृथ्वी की तरफ गिरने लगता है और जमीन पे गिर जाता है। न्यूटन का नियम यह कहता है कि जो वस्तु जिस अवस्था में उसी अवस्था में रहने का प्रयास करता है। ये पत्थर शुरुआत में कांस्टेंट था, नियत था, स्थिर था, लेकिन इसमें एक मोशन उत्पन्न हुआ। वह मोशन किस बल के कारण हुआ? तो दूसरा नियम क्या कहता है, किसी वस्तु पर यदि यह बल लगाया जाए और उसका द्रव्या द्रव्यमान यम हो तो उसमें जो त्वरण उत्पन्न होगा वो ए होगा। तो ये बल कहाँ से लगा जो इसमें त्वरण उत्पन्न कर रहा है? तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि पृथ्वी प्रत्येक वस्तु पर एक बल लगाती है जिसे पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। उसी की बात यहाँ पे की जा रही है। देखिए क्या है, पृथ्वी किसी भी वस्तु को अपने केंद्र की तरफ खींचती है। पृथ्वी द्वारा लगाए गए इसी बल को ही गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। इसके अलावा न्यूटन ने एक बात पिंडों के बारे में भी कही थी। उन्होंने कहा था इस ब्रह्मांड में प्रत्येक वस्तु दूसरी वस्तु को अपनी तरफ आकर्षित करती है। दो वस्तुओं के बीच लगने वाले इसी आकर्षण बल को गुरुत्वाकर्षण बल या गुरुत्व कहते हैं। देखिए यहाँ पे पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल नहीं लिखा गया है, यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल या गुरुत्व लिखा गया है। यह किन्हीं भी दो पिंडों के मध्य हो सकता है। उदाहरण के लिए यदि हम ले लें, यदि दो पत्थर ले लें, ये पहला पत्थर, ये दूसरा पत्थर, इसका द्रव्यमान यदि हम एम वन मान लें और इसका द्रव्यमान एम टू मान लें, तो ये दोनों भी आपस में एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। लेकिन ये दोनों आपस में चिपक क्यों नहीं जाती, एक पास आ क्यों नहीं जाती, इसको मैं आगे बताऊंगा।
इन्हीं दो पत्थरों के बीच लगने वाले बल का मान ज्ञात करने के लिए न्यूटन ने एक सिद्धांत दिया, जिसे न्यूटन का सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत कहते हैं, और यह किन्हीं भी दो पिंडों के लिए लागू होता है। तो उन्होंने क्या कहा था, आइए देख लेते हैं। न्यूटन का सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत, किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला आकर्षण बल पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका क्या अर्थ है, आइए बताता हूं मैं। मान लीजिए जो दो पत्थर हैं, ये पहला पत्थर, ये दूसरा पत्थर, या कोई दो पिंड है, इसका द्रव्यमान m1 है, इसका द्रव्यमान m2 है। तो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत ये क्या कह रहा है, कह रहा है कि आकर्षण बल पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, यानी यदि लगने वाले बल को कैपिटल एफ से डिनोट करें तो F proportional to M one into M two. और दूसरी बात क्या कही गई है, दूसरी बात ये कही गई है तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि यही बल जो है एफ प्रोपोर्शनल टू व्युत्क्रमानुपाती को हमेशा नीचे लिखा जाता है, इसलिए एक बटे दूरी के वर्ग, यानी कि यदि उनके बीच की दूरी जो है, इन दोनों पत्थरों या दोनों पिंडों के बीच की दूरी को यदि हम आर से डिनोट करें तो वो F proportional to one upon R square. ये समझ में आई होगी बात। अब इन दोनों को हम मिक्स करते हैं, आइए मिक्स करके देखते हैं क्या होता है। तो मिक्स करेंगे तो हमारे पास आएगा F proportional to M one M two बटे आर स्क्वायर. और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, जब प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाया जाता है, यानी कि अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाया जाता है, तो हमारे पास एक नियतांक आता है। वह नियतांक कोई कांस्टेंट नंबर हो सकता है या फिर कोई वैल्यू हो सकती है। तो यहाँ पे जो नियतांक आता है उसे हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं, यानी कि एफ इक्वल टू में जब चेंज करेंगे तो हमारे पास आएगा कैपिटल जी, ऊपर लिखा आएगा एम वन एम टू और नीचे जो था आर स्क्वायर. ठीक है, इस जी को हम कहते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, और इसका जो वैल्यू होता है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर। इसका जो यूनिट होता है अक्सर पूछा जाता रहा है, इसलिए इसको याद रखिएगा। आप इसमें आ, इसके अलावा यदि आप फार्मूले से जी के यूनिट को निकालना चाहें, यानी मात्रक को निकालना चाहें, तो इस फार्मूले में आप सभी राशियों के मात्रक रख के भी आप जी का मात्रक निकाल सकते हैं। एफ का आप न्यूटन रख दीजिए, मास का यानी द्रव्यमान का आप किलोग्राम रख दीजिए और आर का मीटर। आइए अब बात कर लेते हैं, जब दो पत्थर या दो पिंड एक दूसरे को आकर्षित ही करते हैं तो ये एक दूसरे के पास क्यों नहीं चले आते या फिर एक दूसरे को चिपक क्यों नहीं जाते। तो मान लीजिए हमने दो पत्थर लिया, 10-10 किलोग्राम के दो पत्थर ले लिए, तो हमने एस, एम वन बराबर दस किलोग्राम रख दिया, एस टू बराबर दस किलोग्राम रख दिया, और ये एक दूसरे से मान लीजिए दस मीटर की दूरी पर रखे हुए हैं। तो दस मीटर की दूरी पर रखे हुए हैं तो दस का स्क्वायर हमारे पास आर स्क्वायर यानी कि सौ हो जाएगा, ठीक है। ये जीरो इस जीरो से कट गया, इस जीरो से इस जीरो से कट गया, यानी हमारे पास बचा एफ इक्वल टू जी, ठीक है, जी बचा हुआ है। और जी का मान ऑलरेडी आप देख रहे हैं कितना कम है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुणे ten to the power minus eleven, यानी कि ये वैल्यू इतना कम है तो उन दोनों पत्थरों के बीच जो बल लग रहा है वो भी बहुत कम है, वो बहुत कम है। इसके अलावा जिस फर्श पे रखा होगा उसका घर्षण, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, ये सब भी इफेक्ट डालते हैं। इस कारण कोई भी दो पिंड या दो पत्थर एक दूसरे से आका, एक दूसरे के पास नहीं आ पाते। लेकिन न्यूटन के इसी सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत पर हमारा सोलर सिस्टम टिका हुआ है। जी हाँ, नहीं तो मान लीजिए पृथ्वी जो है सूर्य का चक्कर लगा रहा है, तो क्या पृथ्वी सूर्य की कक्षा को छोड़ के बाहर नहीं चला जाता? नहीं। क्यों? क्योंकि जो पृथ्वी है और सूर्य है, ये दो, दोनों पिंड जो हैं एक दूसरे को आकर्षित कर रहे हैं। फिर आप कहेंगे कि जो पृथ्वी है वो सूर्य के पास चिपक क्यों नहीं जाता, उसके पास क्यों नहीं चला जाता? तो आप लोगों ने वृत्तीय गति में पढ़ा होगा कि वृत्तीय गति करते हुए प्रत्येक पिंड पर बाहर की तरफ एक छद्म बल, जिसे अब केंद्रीय बल कहते हैं, वो कार्य करता है। ठीक है, वहां पे मैं अभी नहीं जाऊंगा, उस मैं अगले वीडियो में जाऊंगा। आइए अब बात करते हैं ग्रेविटी की। जो न्यूटन ने नियम दिए उनके अनुसार ग्रेविटी होती क्या है। अब ये पूर्ण डिफिनीशन है ग्रेविटी की। उन्होंने क्या कहा, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के अनुसार दो पिंडों के बीच एक आकर्षण बल कार्य करता है। यदि इनमें से एक पिंड पृथ्वी हो तो इस आकर्षण बल को गुरुत्व कहते हैं। यानी कि वह गुरुत्व वह आकर्षण बल है जिससे पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है। इस बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसे गुरुत्व जनित त्वरण कहते हैं, जिसका मान 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है।
आइए अब नज़र डाल लेते हैं ये गुरुत्वीय त्वरण जी, जिसे स्मॉल जी से डिनोट करते हैं, वो किन किन कारकों पे निर्भर करता है, यानी कि क्या बदलने से जी के मान में परिवर्तन हो जाता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि गुरुत्व गुरुत्व जनित त्वरण यानी कि स्मॉल जी वस्तु के रूप, आकार और द्रव्यमान इन पर निर्भर नहीं करता। फिर से एक बार बता दूं, गुरुत्वीय त्वरण जी वस्तु के रूप, आकार और द्रव्यमान इन तीनों पर निर्भर नहीं करता। तो निर्भर किन पर करता है, आइए देख लेते हैं, और वो वे कारक देखेंगे जिन्हें एग्जाम में पूछे जाने की संभावना अधिक होती है। तो जी के मान में परिवर्तन, पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान जो है घट जाता है। इसके अलावा यदि बात करें जी का मान महत्तम कहाँ होता है, तो जी का मान महत्तम होता है पोल पे, यानी कि ध्रुवों पे। जी का मान न्यूनतम विषुवत रेखा, जिसे भूमध्य रेखा भी कहते हैं या इंग्लिश में इक्वेटर लाइन कहते हैं, उस पर होता है। जी का मान न्यूनतम विषुवत रेखा पर होता है। इसके अलावा आप सभी लोग जानते हैं कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर घूमती रहती है, तो यदि पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ जाए तो जी के मान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो मैं बता दूं कि यदि पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ जाए तो जी का मान कम हो जाएगा। इसके ठीक विपरीत पृथ्वी की घूर्णन गति यदि घट जाए तो जी का मान बढ़ जाएगा। यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों, वो ये है, चूंकि पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ने पर जी का मान कम हो रहा है, तो प्रश्न पूछा जाता है कि पृथ्वी अपने वर्तमान गति से कितनी तेजी से घूमने लगे कि विषुवत रेखा पर रखा कोई वस्तु भारहीन महसूस होने लगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका मैं बता देता हूँ। यदि पृथ्वी अपने वर्तमान कोणीय चाल से सत्रह गुनी अधिक चाल से घूमने लगे तो भूमध्य रेखा, जिसे विषुवत रेखा भी कहते हैं, पर रखी वस्तु का भार शून्य हो जाएगा। जी हाँ। आइए बात कर लेते हैं केपलर के नियमों की। केपलर ने ग्रहों की गति से संबंधित तीन नियम दिए थे। हालांकि केपलर ये नहीं बता पाए थे कि जो ग्रह हैं इसी प्रकार से गति क्यों करते हैं। इसको स्पष्ट किया था आइजैक न्यूटन ने। अब जो पहला नियम उन्होंने दिया वो इस प्रकार से था, सभी ग्रहों की कक्षा दीर्घवृत्ताकार होती है तथा सूर्य इस कक्षा के नाभिक पर उपस्थित होता है। इसका मतलब ये था कि जो ग्रह होते हैं जिस पथ पर गति करते हैं, यदि उस पथ को देखा जाए तो वो दीर्घवृत्ताकार या, या अंडाकार होता है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि दीर्घवृत्त में दो फोकस होते हैं, एक ये यहाँ पर इस दीर्घवृत्त में है और एक ये है। तो इनका कहने का यह आशय था कि जो सूर्य होगा वो इन्हीं फोकसों में से किसी एक फोकस पर स्थित होता है। तो यहाँ पर हमने लिया है सन यहाँ पर स्थित है, ठीक है।
अब केपलर के दूसरे नियम की बात करें तो उन्होंने कहा था, ग्रह को सूर्य से जोड़ने वाली रेखा समान समय अंतराल में समान क्षेत्रफल तय करती है। आइए इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं। यहाँ पर मैंने मान लीजिए कोई एक प्लेनेट है जो एक मिनट में यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, यानी कि इस बिंदु से इस बिंदु की तरफ। यदि इसको सूर्य से मिला दें, यानी कि सूर्य से इसको मिला दिया मैंने, ये मिला दिया और ये मिलाया हुआ है, ठीक है। इसी प्रकार अगले एक मिनट में मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक गया, ठीक है, इसको भी सूर्य से हमने मिला दिया, तो जो बीच का ये क्षेत्रफल है वो क्षेत्रफल और जो बाद में एक मिनट का है, चूंकि समान समय हमने लिया हुआ है, तो ये दोनों क्षेत्रफल जो होगा वो बराबर होगा। अब बराबर कैसे होगा, तो इसके लिए मैं बता दूं, जब बराबर होने की एक ही कंडीशन है, जब ये प्लेनेट सूर्य से दूर होगा तो वो धीरे गति करेगा और जब सूर्य के नज़दीक होगा तो उसकी गति बढ़ जाएगी। इस कारण जो सम, एक समान समय में एक समान क्षेत्रफल तय करता है। इसके अलावा जो तीसरा नियम था, उन्होंने कहा ग्रह द्वारा सूर्य की प्रक्रिया परिक्रमा में आवर्तकाल का वर्ग अर्ध दीर्घ अक्ष, यानी कि जिसे अंग्रेजी में सेमी मेजर एक्सिस कहते हैं, के घन के समानुपाती होता है। यहाँ पे हमने ले लिया है एक दीर्घवृत्त, ठीक है, जिसपे प्लेनेट गति कर रहा है और यह रहा हमारा सन। तो आप सभी लोग जानते हैं इसे सेमी मेजर एक्सिस कहते हैं और इसे सेमी माइनर एक्सिस। तो सेमी मेजर एक्सिस ए और जो आवर्तकाल होता है उसे हम कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। तो इस नियम में यह कहा गया है कि आवर्तकाल का वर्ग यानी कि टी स्क्वायर किसके समानुपाती है, अर्ध दीर्घ अक्ष के घन के, यानी कि T square is proportional to A cube. ये इनका तीसरा नियम था। तो ये थे केपलर के तीन नियम, जिसमें पहला नियम था कि प्रत्येक प्लेनेट जो है वो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में जो है गति करता है। दूसरा था कि समान समय में समान क्षेत्रफल तय करता है, और तीसरा था कि जो टी स्क्वायर है वो प्रोपोर्शनल है ए क्यूब के। ठीक है, आज की आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में मैं फिर से ले लेकर हाजिर होऊंगा कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ जो एग्जाम में पूछे गए होंगे इस वीडियो पर, और जो नेक्स्ट वीडियो उस पर आधारित क्वेश्चन। तो मुझे दीजिए इजाज़त, आज के लिए बस इतना ही। और साथ ही साथ हमारे चैनल THE COMPETITION BOOSTER को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।